तो गाईस स्वागत है आप सबका एक और नई वीडियो में और आज की वीडियो का टॉपिक तो आप लोग थमनेल देखके समझी गए होंगे हाँ भाई लोग साल का सबसे बड़ा और धमा के दार इवेंट यानि दिवाली इवेंट आने वाला है सारी जानकारी मिलेगी इसी वीडियो में बट वीडियो में आगे बंडे से पहले आपको याद दिला दू लास्ट वीडियो में आपको रिडियम कोट्स दिये थे जो की जुपी वालों ने मुझे दिये थे आपको देने के लिए और भाई लोग आज दुबारा से मुझे जूपी वालों ने 100 redeem quotes दिये हैं वो भी आप लोगों को देने के लिए और इसके लिए आपको ज्यादा कुछ नहीं करना बस पिन कमेंड में से जूपी आपको डाउनलोड करके लॉग इन कर लेना जूपी आप के अंदर आप लोग सिंपल सा लूडो खेल के धेर सारे पैसे जीत सकते हो और इजिली विड्रॉ करके टॉप अप भी कर सकते हो और ये 100% सेफ और सिक्यूर प्लैटफॉर्म है तो जाओ भाई डाउनलोड करो और मुझे टैग करना मत भूलना मेरे इंस्टाका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्सन में मिल जाएगा बागी गाईस बढ़ते हैं अपनी वीडियो की और यहाँ पर देख सकते हैं मेरे मेल बॉक्स में कुछ आया है जो कि अपकमिंग फ्लैस सेल्स इवेंट का अरली एक्सेस है और यह मुझे मिला आपको इवेंट के बारे में बताने के लिए तो भाई लोग इवेंट इस्टार्ट होगा 11 अक्टूबर को और 13 अक्टूबर तक गेम में रहेगा इस दोरान हर 6 गंटे में प्राइस पूल चेंज होता रहेगा मतलब 11 अक्टूबर को सुबह 4 बजे इवेंट आएगा वो भी हैवी डिसकाउंट के साथ और 6 गंटे बाद यानि सुबह 10 बजे सारे आइटम चेंज हो जाएंगे और उन पे भी आपको डिसकाउंट मिलेगा क्योंकि मिश्ट्री सॉप में घुसने के बाद आपको एक फिक्स डिसकाउंट मिलता था जो कि हर आइटम पे सेम डिसकाउंट रहता था किसी का लग बढ़िया होता तो उसे 90% मिल जाता लेकिन जिसके किसमत मेरे जैसी होती होती हो से 40-50% डिसकाउंट के साथ बैठे रहना परता था और आप लोग कुछ कर भी नहीं सकते थे और आइटम भी वही सेम रहते थे बट इस फ्लैस सेल वाले इवेंट में सारे प्लेयर को हर आइटम पे डिफरेंट डिसकाउंट मिलेगा जो कि 60 से लेकर 90% तक रहेगा और आइटम भी चेंज होते रहेंगे लेकिन इसकी मुझे एक चीज पसंद नहीं आई इन लोगों ने बहुत कम टाइम दिया है मिनिमा में एक हफता तो इवेंट को रहना चाहिए था यार वैसे भी इतना बढ़िया डिसकाउंट इवेंट है बाकि डिसकाउंट इवेंट तो आते हैं तो लंबे टाइम तक चलते हैं हो सकता है अगर इनावाले अभी टेस्टिंग कर रहे हो इस इवेंट की देख लिया तो यार लाइक और सब्सक्राइब कर ही देना और बेल आइकन को अन करके और पर सेट कर देना